अलो गाइज स्वागत आप लोग को सुननी साइमन बॉलोक्स में तो गाइज अभी मैं हूँ इट उद्योग में अब देख सकते हैं मेरे पीछे यह कितने सारे यहां पर इट लगा हुआ है जो कि अभी कच्चा है और यहां ही पर इटा बनाया जाते हैं इधर आप देख सकत करते हैं अपने बालावचा को भोजन दिने के लिए का प्रराता के लिए और परहाने लिखाने के लिए इस महाई कि जवाण है और क्या-क्या काम करते हैं आए आप लोगों को दिखाता हूं कि इट यहां पर देख रहा है कि तो बनाए जा रहा है और यह है मिटी मिटी को पूरी तरह से शाल वो और इसके साथ यहां पर बालू रखा हुआ है आप देखें किस तरह से यहां पर इटा बनाए जा रहे हैं यह मेरे भाई जी जो इटा बना रहे हैं आप देखिए उसके बाद इन लोग से आपको मिलाता हूं यह देखें मिट्टी काट लिए हैं और उसके बाद यह हो गया फर्मा इसमें रख दिये इसके बाद इस चर से इसको लेवल करेंगे और फिर इसको इस लाइन में रख देंगे तो इस तरह से हाजारो हाजारो इटा जो बनाए जाते हैं तो आए इनसे बात करते हैं कि यह काम करने में इनको कितना पैसा मिलता है कितने बजाते हैं और क्या-क्या परसानी उठाते हैं कठना ही करते हैं भाई जी आप कितने बज़ा आते हैं इसमें छे बज़े मतलब सब्सक्राइब जैसा कि आपको बता दू कि अभी जो है ठंड का मोसा में काफी जनबरी चल रहा है और इतना ठंड रहता है कि क्या बता है पानी लोग छुने सभी कत रहते हैं लेकिन यह देख तो कैसे इट बनाते हैं तो कितना पैसा मिलता आपको दिर भर मैं मतल VIC 1000 मन जता है एक आदमी से साथ 800 रुपिया बनता है तो ज्यादेacağız ज़्यादा आप कर सकते हैं कि 300 सारे 300 या 400 के आसपास में हो जाता होगा नहीं तो आप देख सकते हो कि आप लोग को और आदमी से मिलाता हूं आप लोग तो जर्मय करते हैं गरीब का जिंद्गी जो हता है किस तरह से होता है सधन्ड के मोसा में अपने परिबार को चलाने के लिए लोग आते हैं यह काम करने के लिए ये पा राए है आप dhato पूर अब देख कर्चा और इसको पकाया जाएगा आप देख सकते हैं कि और इसा यहां पर बन रहा है है यह जो इन इट इसको सोखा करके जब यहां सोख जाता है तो उसको एंण फिर ढेल किया है इस ? इट को बनाने काफी परकिरिया के बाद ये इट बनता है तो आए आप लोग को और आदमी से मिलाता हुए आप देख सकते हैं यहां पर देख सकते हैं मेरे भाई यहां पर भी एक है जो यहां इट बना रहे हैं आप देख सकते हैं कितना मेहनत कर रहा है और इस ठंड के मोसा म अब यह लोग ना तीन बज़े चार बज़े आते हैं इस उद्योग में और यह गिल्ले मीटी को अपने हां से छोते हैं अब देख सकते हैं